दोस्तों आज मैं आपको एक switch और एक टू पिन socket का wiring connection करके दिखाऊंगा, वो भी diagram के साथ। अब मैं क्या करता हूं, इन दोनों switch को इसमें अच्छी तरह से फिट कर लेता हूं। मैं आपको चार तरीके से wiring connection करके दिखाने जा रहा हूं। तो देखिए मैंने इसमें इसे अच्छी तरह से फिट कर दिए हैं। अब मैं आपको पहला तरीका बताने जा रहा हूं। पहला तरीका में आपको क्या करना है, एक वायर का टुकड़ा लेना है। देखिए आपको दिखाता हूं, इस तरह का आपको वायर का टुकड़ा ले लेना है और क्या करना है, जो switch का ऊपर वाला टर्मिनल है ना, ये वाला टर्मिनल और socket का नीचे वाला टर्मिनल, ये वाला टर्मिनल, इसमें आपको क्या करना है, इस वायर को इस तरह से अच्छी तरह से जोड़ देना है। तो मैं इस वायर को इसमें अच्छी तरह से जोड़ लेता हूँ। जोड़ने के बाद आपको दिखाता हूँ। देखिए मैंने इसमें वायर जोड़ दिए हैं। अब क्या करना है, अब इसमें फेज और न्यूट्रल का वायर जोड़ना है। तो देखिए मैं फेज का वायर पहले इसमें जोड़ लेता हूँ। तो देखिए फेज का वायर switch के नीचे वाले टर्मिनल में जोड़ना है इस तरह से। दोस्तों अभी जो मैं connection आपको बता रहा हूँ, ये connection सबसे अधिक लोग करते हैं। दोस्तों connection तो कई तरीके से किए जाते हैं। अब अपनी अपनी पसंद, सबको जिसको जिस तरह का पसंद आता है उस तरह से connection करता है, ठीक है। अब मैं न्यूट्रल वाले वायर को टू पिन socket के ऊपर वाला जो टर्मिनल है ना, उसमें इस तरह से जोड़ देता हूँ। दोस्तों ये जो मैं आपको connection करके दिखा रहा हूँ, ये पहला तरीका है connection करने का। इस तरह का connection ही अधिकतर लोग करते हैं। तो देखिए ये connection हमारा पूरा हो जाता है इस तरह से। अब मैं क्या करता हूँ, इसमें लाइन देता हूँ। लाइन देने के बाद आपको दिखाता हूँ कि ये काम करता है या नहीं। देखिए मैंने इसमें लाइन दे दिए हैं। अब मैं इसमें आपको बल्ब जलाकर दिखाता हूँ कि ये बल्ब जलता है या नहीं। तो देखिए मैं इसके switch को ऑन करता हूँ। देखिए ये बल्ब बिल्कुल सही जल रहा है। अब मैं इसके switch को ऑफ करता हूँ। देखिए ये बिल्कुल सही काम करता है। अब आप इस connection को ध्यान से देख लीजिए, क्योंकि यही connection सबसे अधिक चलता है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि ये connection आप ध्यान से देख लीजिए। अब मैं आपको दूसरे तरीके का connection दिखाने जा रहा हूं। अब देखिए अब मैं क्या किया हूं, देखिए यहाँ से यहाँ वायर जोड़ दिया, यहाँ पर देखिए फेज का वायर जोड़ दिया और यहाँ पर न्यूट्रल का वायर जोड़ दिया। इस तरह से दूसरे तरीके का connection हो जाता है। अब मैं इसमें लाइन देता हूँ। लाइन देने के बाद आपको दिखाता हूँ। देखिए मैंने इसमें लाइन दे दिए हैं। अब मैं आपको इसमें बल्ब जलाकर दिखाता हूँ कि इसमें बल्ब जलता है या नहीं। तो देखिए मैं इसके switch को ऑन करता हूँ तो देखिए ये बल्ब बिल्कुल सही जल रहा है। अब इसमें भी किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा अगर इस तरह से आप connection कीजिएगा तो। देखिए ये दूसरे तरीके का connection इस तरह से किया जाता है। अब मैं आपको तीसरे तरीके का connection करके दिखाता हूँ कि तीसरे तरीके का connection किस तरह से किया जाता है। तो देखिए ये है तीसरे तरीके का connection. देखिए यहाँ से यहाँ पर ये जो आप वायर देख रहे हैं, यहाँ से यहाँ जोड़ा गया है और फेज का वायर देखिए यहाँ पर जोड़ा गया है और न्यूट्रल का वायर यहाँ पर जोड़ा गया है। इस तरह से तीसरे तरीके का connection पूरा होता है। अब मैं इसमें लाइन देकर आपको दिखाता हूँ।
देखिए मैंने इसमें लाइन दे दिए हैं। अब मैं ये बल्ब जलाकर दिखाता हूँ। तो इसके switch को ऑन करता हूँ तो देखिए ये बल्ब बिल्कुल सही जल रहा है। तो ये जो तीसरा तरीका का connection है, आप इस तरह से भी connection कर सकते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, ठीक है। अब मैं आपको चौथे तरीके का connection करके दिखाता हूं। अब आप देखिए ये है चौथा तरीका का connection. इसमें देखिए ये वाला वायर यहाँ से यहाँ जोड़ा गया है, देख लीजिए ये वाला वायर, और फेज का वायर देखिए यहाँ पर जोड़ा गया है और न्यूट्रल का वायर देखिए यहाँ पर जोड़ा गया है। अब मैं इसमें लाइन देता हूँ। लाइन देने के बाद आपको बल्ब जलाकर दिखाता हूँ। देखिए मैंने इसमें लाइन दे दिए हैं। अब मैं आपको इसमें बल्ब जलाकर दिखाता हूँ। तो मैं इसमें देखिए प्लग को लगा रहा हूँ और इसके switch को ऑन करता हूँ। तो देखिए ये बल्ब बिल्कुल सही जल रहा है। तो आप इस तरह से भी connection कर सकते हैं, इसमें भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो ये है चौथे तरीके का connection. तो कई तरीके से connection किए जाते हैं, आपकी मर्जी, आपको जिस तरह से पसंद आए उस तरह से connection कीजिए। अब मैं आपको diagram द्वारा दिखाता हूं कि इसका connection किस तरह से किया जाता है।